तो जनाब अब हम continue करते हैं प्रीविएस वीडियो की continuation में यह second part है और इसके अंदर हम कुछ very interesting case scenarios discuss करने जा रहे हैं regarding the subtraction of hexadecinals लेकिन उस position पर जाने से पहले when we discuss about the subtraction itself कुछ चीजें हैं जब मैं आपसे थोड़ा सा एक recap चाहरा हूं ताके वो आपके दमाग में रहे एक background उसका रहे ताके आपको समझने में असानी हो segmented memory model के अंदर मैंने आपको बताया था कि जो IPX88 का architecture है that calculates the physical memory in 20 bits ठीक हो गई बार अच्छा लेकिन उसके जो registers है that is 16 bits आप जैसे आपका base register है या आपका segmented segment registers है ox sets है तो वो basically 16 bit में होते थे तो हम physical memory address जो है 20 bit का कैसे calculate करते थे it was very easy segment जो होता था segment registers उसका जो least significant bit होता था उसके अंदर we used to add 0 तो हम उसको 0 add करके 20 bits का बना लेते थे और जो offset होता था उसका जो most significant bit होता था उसके अंदर हम 0 लगा देते थे और उन दोनों को हम add कर लेते थे तो हमारा answer आता था 20 bits के अंदर और अगर इस दोरान कोई carry आ जाती थी addition में तो हम उसको जो है वो करके जो carry थे उसको हम ignore कर दिया करते थे यहां तक बात clear हो गई अच्छा अब याद रखिएगा कि segment register की अंदर हम जो है least significant bit को add करते थे 0 और offset को हम most significant bit के अंदर add करते थे 0 to make it five digit in hexadecimal right four digit में तो 16 bit हो गया five digit में 20 bits हो गया correct अच्छा अब आगे चलते हैं आपने binary numbers के अंदर two's complement को calculate किया होगा right अच्छा अब two's complement आप कैसे calculate करते थे basically मैं को यहां पर संझाता हूँ एक चोटी सी में मिसाल दे रहा हूं आपको देखे यहां पर अब जैसे for example मैं आपसे कहता हूँ कि मैं लिखता हूँ 1010 अब यह जो 1010 है यह represent करता है 10 को decimal के अंदर अगर यह मैं binary में लखूँ और यह decimal है तो यह आपका 10 1010 जो है वो 10 है अच्छा लेकिन अगर इसका मैं once compliment लूँगा once compliment basically हम क्या करते थे बहुत असान है students हमारे बड़े मज़े से कह देते हैं sir आउसको एक काम करें आप इसको जो है वो 0101 कर दें भाई क्यों 0101 कर दें इसको आप उल्टा कर दें जहां पर 0 कर दें और जहां प बट यह तीरशा है लेकिन टेक्निक यह घलत वो किसे अभ सुनिया गोर से सुनियागा बहुत ओअ और यह देखे यह 0101 आया था यहां पर अचा इसमें होता क्या है यह घटना है इसको क्चोटा करके यहां लिखता हूं ताकर आप यह समझ मैं कि मैं समझाना क्या चाहरू यह देखें, 101, I'm sorry, इसको करते हैं, 1010, ठीक है, अच्छा, अब यह जो 1010 है, इसका हम वन्स कॉम्प्लिमेंट जो लेते हैं, वो बेसिकली, उल्टा तो करते हैं, लेकिन वो होता कैसे है, उसका पीछे बेग्राउंड क्या है, वो बेग्राउंड यह है, आपको पता है, कि ब नंबर आ सकता है, बाइनरी में, वो 1 आ सकता है, तो आप यहां पर 0 जो है, इसको आप 1, यहां पर लिखते हैं, और 0 को 1 से माइनस करते हैं, तो 1 माइनस 0 क्या मिलेगा आपको, 1 माइनस 0 आपको मिलेगा, 1, ठीक है, यहां पर भी आप 1 से 1 को माइनस करेंगे, तो यहां पर क्या मिलेगा 1 और यहाँ भी यह 1 को 1 से मैंस करेंगे तो यहाँ पी क्या मिलेगा आपको 0 यह 0101 आ गया यह वही 0101 है तो यह 0101 ऐसे आता है बाइनरी के अंदर क्या 1 maximum जो जो भी number system आप यूज कर रहे हैं उसका जो maximum आता है एक डिजिट का maximum उसमें से आप जो है उसको माइनस करते हैं तो आपका 1's compliment आता है और फिर 2's compliment में हम क्या करते थे है very simple हम इसके अंदर 1 add करा दिया करते हैं तो वहाँ पर आप यहाँ इसको 1 add करा देंगे ठीक है तो यह आपका 1-1 क्या हो जाएगा 1-1 हो जाएगा आपका 10 यानि कि 0 यहाँ पर 1 कैरी चला जाएगा तो यहाँ पर आजाएगा 1 ठीक है और यहाँ पर आजाएगा 1 और यहाँ पर आजाएगा 0 तो यह आपका 0 1 1 0 इसका 2's compliment आ गया 1 0 1 0 का ठीक है ना अच्छा लेकिन यह 2's compliment actually है क्या इसको आप इस तरह किसे समझिये कि जैसे for example अगर मैं आपसे कहता हूं कि 5 minus 10 इसको मैंने कहा 5 minus 10 इसका जवाब मेरे पास आना चाहिए minus 5 राइट अच्छा लेकिन 5 minus 10 पता है यह होता क्या है computer इसको कैसे समझता है computer इसको इस तरह करता है कि 5 plus minus 10 और फिर इसको calculate करता है मतलब actually यह जो 10 है यह वाला जो 10 है यह 10 इसको पहले वो compliment बनाएगा इसका negative करेगा और फिर उस compliment को इसके इंदर add कर देगा तो जवाब आपके पास minus 5 आएगा यह computer इसको इस तरह कर रहा होता है ठीक है अब यह जो minus 5 आएगा इसको बताने के लिए जो most significant bit होती है उसको वो one कर देता है राइट ताकि वो show कर सके कि यह negative number है या two's compliment है या most significant उसकी one हो जाती है अब यह तो बात हो गई आपकी binary numbers की हाँ अब हम बात कर रहे हैं यही चीज़ अगर hexadecimal में हो इस lecture को बहुत गोर से बहुत धिहान से सुनियागा अगर समझ में ना आए बार बार repeat करके सुनियागा आप यकीन केजिए अगर आपको यह lecture समझ में आ गया आप मुझे दौएं देंगे और इससे आपका बड़ा concept clear होगा और यह एक दफाब का concept clear होगा आप यकीन कीज़े ही आपको इतना काम में आईगी ना चीज़ आगे जाके कि यू विल आप 401 या computer architecture या assembly language जितनी भी है वो it will come on to your tips तो बहुत और से इसको समझेगा अब मैं बात करना जा रहा हूँ 16 bits की यानिके sorry 16 number system यानिके hexadecimal क आप इसको करने के लिए अगर मैं आपसे कहूँ कि उसको हम कैसे करेंगे तो इसरी बाते हैं उसके बाते हैं और आप जो है वहos 2 qualities compliment करेंगे लेकिन हम उसको जब hexadecimal महं कर रहे होते हम उसको ones yes two compliments नहीं होते हम उसको कह रहे होते है 15th compliment V15 compliment या उसको हम कहते है 16th compliment right ऑब हो क यह उस सूरत में होता है जब आप नंबर को सब्ट्रेक्ट कर रहे होते हैं. अब चाहे नंबर बड़ा हो या छोटा हो, कौन सा नंबर? मैं सब्ट्रा हेंड की बात कर रहा हूँ. याद है मैंने आपको बताया था कि एक subtrahend होता है और एक minuend होता है तो अब subtrahend जो है वो बड़ा हो या छोटा हो वो उसको उसका 16th compliment लेके computer जो है वो उसके अंदर add कर देगा और वोही जवाब जो सका आएगा the most significant bit के अंदर F आएगा F मतलब के one आएगा वो उसका negative number हो जाएगा यह simple सा एक बड़ा एक कहले के birds eye view है एक major concept है एक बिल्कुल कहले के summary में मैं आपको बता दिया मैं आपको करके दिखाता हूं अचली यह होता क्यासे है ठीक है अब हमारे पास दो numbers है दो numbers कौन-कौन से है अब याद है आपको मैंने एक और चीज़ बताई थी कि physical address segment और offset segment plus offset physical address होता है अगर आपको offset हमें एक सवाल आया हमारे पास कि एक physical address जो है वो हमारे पास है 003C और segment जो है वो है हमारे पास 003A लेकिन एक चीज मैंने जो मैं बार-बार-बार-बार-बार रिपीट कर रहा हूं कि physical address जो है वो 20 bits में होत तो यह तो 16 bits बनी क्योंकि देखें hexadecimal का एक डिजिट में वो 4 bits का होता है तो 4, 4, 2 is a 8, 4, 3 is a 12, 4 for the 16, right? for the 16, तो अब इसको हम 20 bits करेंगे, अब हम इसको 20 bits जो हम करेंगे तो physical address है यह तो physical address को 20 bits करने के लिए हम आगे इसके आगे मतलब least significant bit पर 0 नहीं लगाएंगे क्योंकि उससे फिर इसकी numbering change हो जाएगी हम इसके starting में जो है वो 0 add कर देंगे वो कैसे वो देखे मैं इस तरह किय इस तरह किया, यह देखे मैंने एक number इसके 0 आगे add कर दिया, most significant bit के, अब देखें यह वह वाली बात है कि मैं 000000001 लिखूं या 1 लिखूं देखें, वो computer ने खुद ही कर दिया, वो 1 है, ठीक है ना, तो यह वह वाली चीज है, तो मैंने, मैं इसके आगे कितने भी zeros लगा द तो मैंने इसको 414, 208, 43012, 4406, 520, यह मैंने 20 bits में इसको कर दिया, अच्छा, अब आती है बात segment की, अब segment उसने हमें दिया, 003A, अच्छा जी, अब इसमें क्या होगा, अब मैंने आपको बताया था कि segment का जो least significant bit होता है, उसके अंदर हम 0 add करते हैं, यानि के हम add करेंगे यहाँ पर इस तरह करके, तो यहाँ पर मैंने इसको multiply by 10 करके, इसको 003A 0 कर दी, अब मेरे पास यह दोनों number जो है, वो 20 bits में आ गए, तो मेरे पास offset जो है, वो calculate हो जाएगा, अराम से, अच्छा, अब offset calculate हमने करना है, physical address हमें दिया हुए, segment हमें दिया हुए, हमें मालूम है कि physical address segment plus offset होता है, अगर मुझे offset पता करना है, तो segment उदर जाएगा, तो physical address में से minus हो जाएगा, simple है, simple algebra है, तो यह अब यह चीज़ हमारे पास आगी, अच्छा, आप गौर से देखे, अब यह जो चीज़ हमारे पास यहाँ आई है, यह जो है ना, यहाँ पे subtrahend जो है, वो बड़ा हो गया है, और यह जो है वो छोटा हो गया है, अब क्या करें, यह तो बड़ा एक कंप्लिकेट इश्यू हो गया है, यह तो नहीं हो सकता, देखें, अब मैं आपको बताता हूँ, इसको मैंने कैसे किया, आपकी असानी के लिए, मैंने यह hexadecimal को मैंने, decimal system के अंद तो 003C जो है, उसको मैंने decimal किया, तो decimal में क्या आया, वो 60 आया, आपको करके दिखाता हूँ, अब यह देखें, 003C, मैंने इसको convert किया, तो यह मेरे पास आगया 60, वो मैंने जनाब यहां पे लिख दिया, अच्छा, और जो मैंने आपका segment calculate किया था, वो मैंने किया था 003A 0, ठीक है ना, 5 bits के अंदर, यह मैंने calculate किया, यह आगया आपके पास 928, अडे यार, अब यह 928 आगया, अब यह तो negative में आएगा, यानने कि हमारे पास negative 868 आना चाहिए, ठीक है, तो यह इसका equivalent जो बनेगा, hexadecimal में, वो बनेगा FC9C, अब यह कैसे हुआ, अब देखते है जनाब, तो अब हम क्या करेंगे, एक चीज़ याद रखिएगा, कि जब इस तरीकी की situation आज है, तो manually calculate करने, के लिए, computer तो कर देगा calculator के थूँ, हमें इसको manually भी समझना चाहिए, कि calculate होता कैसे, तो यह calculate ऐसे होगा, मैंने आपको अभी बताया था, कि यह जो calculation करता है, computer वो इसका compliment करता है, यानि कि 5 plus add करेगा, लेकिन उसका जो subtrahend है, उसका compliment करेगा, अब यहाँ पर बात जो हो रही है, वो बात हो रही है, hexadecimal की, तो यहाँ पर हम जो compliment लेंगे, वो 16th compliment लेंगे, right, I hope कि यहाँ तक logic समझ में आ रही है, तो उसका करने के तरीका क्या है, तरीका यह है, कि मैंने देखें, यहाँ पर इसको मैं भी छोटा कर देता हूँ, ताकि आप इसको अभी मत देखिएगा, अच्छा, अब देखें, यह 0, 3, A, 0 है, क्योंकि हमने यह वाला माइनस करना है, तो यह 0, 3, A, 0 जो है, इसमें से हम 15 माइनस करेंगे, याद है, मैंने बाइ इसमम एक का क्या है, 15 है, तो 15 को हम लेंगे, तो 15 माइनस 0, 15 माइनस 0 क्या हो जाएगा, 15 आएगा, और 15 को हम कैसे रप्रेजेंट करते हैं, F से रप्रेजेंट करते हो, तो यहाँ पर F आ गया, ठीक है भाई, इसी तरह 15 माइनस A, A को क्या हम रप्रेजेंट करते हैं, A रप طریقے سے 15-3 क्या होगा 12 12 को हम क्या लिखते है C 15-0 क्या होगा 15 15 को हम क्या लिखते F यहाँ पर क्या आ लिखते है F अगर आप यहाँ देखें देखें बात आ रही है वही 4 बिट्स के अंदर अगर हम F को रप्रेजेंट करना चाहें तो वह 1 1 1 से हम representing करेंगे 1 1 1 से में represent करेंगे 1 1 1 मतलब कि यहां पर यह 1 आ रहा है it is maximum, कंप्लिट आ गया आपका अब आपने जो कैल्कुलेट किया है यह आपने कैल्कुलेट किया है 15 complement यह 15 complement आपने हिस्लिट किया है तो 16 compliment calculate करने के लिए आप इसमें 1 add करेंगे, जब इसमें 1 add करेंगे, तो f मतलब होता है कि 15, 15 plus 1 क्या हो जाएगा, आपका 16, और 16 को आप कैसे represent करते हैं, hex में 10 से represent करते हैं, तो यहाँ पर आजाएगा 0, और यहाँ पर आजाएगा आपका 1 carry, देखे जनाब, यहाँ पर आगया आपका 1 carry, इसको भूल जाएगे अभी आप, अच्छा, और 1 यहाँ पर carry आगया, 0 हो गया, 1 यहाँ पर carry आगया, 5 plus 1 क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक हो गई ना, पाक, 15 plus 1, 16, 16 को हम एक्सा डेसिमल में 10 से represent करते हैं, तो 0, 5 plus 1, 6, ठीक हो गई अच्छा, यहाँ पर कुछ भी निया, C as it is आजाएगा, F as it is आजाएगा, तो अब जो है आपका, यह जो है ना, इसका जो कॉम्पलिमेंट, 16 कॉम्पलिमेंट है, वो आपने कैल्कुलेट कर दिया, FC 60, अब इसको आप add करेंगे, अब यह आपका negative number आ गया है, कौन सा वाल minus में number आ रहा है, तो minus और इसमें आप add कर देंगे तो आपका offset आजाएगा, ठीक है, इसको आप add करेंगे, अब आप इसको जब आप add करेंगे, तो मैं इसको यह देखे, यह मैं आपको बताता हूँ, यह, तो 003C मैं आप इसको add करेंगे, तो 0 plus C, C आजाएगा, 6 plus 3, 9 आज यह हो गया, यह हो गया, आपका FC9C, ठीक है, तो आपका offset आगे FC9C, यह इस तरीकर से आया, this minus this आपका आगे FC9C, अच्छा, अब FC9C, यानि कि यह equivalent होना चाहिए, 868 के, करके देखें इसको, बिल्कुल करके देखते हैं, मैं आपको यह direct calculator से करके दिखाता हूँ, अब यह मैंने करके दिखा हूँ, 003C minus 003A0, यही था न, दोबारा देख लेते हैं, यह, 00, इधर था, किदर गया वो, हाँ, 003C, 003C, चले इसको एक और 0 लगा देते हैं, 003C minus 003A, 003A0, अब इसका जवाब क्या आएगा जनाब, calculate हमने किया, और इसका जवाब आया, decimal में, minus 868, minus 868, अब इसको मत देखिया, 364, क्योंकि वो बेसिकली आपको यही चीज दिखा रहा है, कि minus 364 वो hexadecimal में आपको नहीं दिखा रहा है, वो मैं अभी आपको करके बताता इसको अभी आप मत देखियेगा, इसको अभी आप मत देखियेगा, यह minus 868 आगया, 868 तो आपको यहाँ वाला सही हो गया भाई, तो अब यह जो minus 364 है, यह कैसे calculate करेंगे आप FC9C में, इसको हम देखते हैं यहाँ से, minus 368, इसको swap करते हैं, sorry, 868 है, मैं 368 पता हैं, 868 है, sorry, 868 आपने किया, तो यह देखें, आपका क्या आया, FC9C, तो यही हमारा जवाब यहाँ पर FC9C आ रहा है, I hope कि आपको यह concept clear हो गया होगा, और समझ में आ गया होगा, अगर समझ में नहीं आया है, तो इस वीडियो को दोवारा repeat करके देखि यह concept clear करना बड़ा जरूरी है, once you clear this concept, मैंने YouTube के पर भी देखा, और जगाँ पर भी देखा, ना lectures के अंदर, इस चीज़ को इतना जादा जो है, वो discuss नहीं किया गया है, तो अगर आपको यह समझ आ गया है, तो आप मुझे दौाओं में याद रखिएगा, और इसको अपन concept के साथ, और उस वगद तक मुझे दौाओं में याद रखिए, मैं हूँ सादिक एहमद, और मिलते हैं एक नए concept, एक नए वीडियो के साथ, बहुत बहुत शुक्रिया, असलाम उलेकुम